मैंने इस विंटर crochet के बहुत सारे आर्टिकल्स बनाए हैं और इसमें से मैंने आपको हेडबैंड्स का एक DIY शेयर किया था, तो मैंने सोचा क्यों ना आपको एक और यूनिक सा आइडिया बताऊं जिसमें आप रबर बैंड से हेडबैंड्स बना सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं आज का अपना वीडियो। तो आज का headband बनाने के लिए हम यूज़ करेंगे एक रबर बैंड का और यूज़ करेंगे साथ में wool का। तो यहाँ पर मेरे पास अवेलेबल थी पतली वाली ऊन, आप चाहें तो मोटी वाली ऊन को भी यूज़ कर सकते हैं। पतली ऊन को मोटा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर तीन अलग अलग कलर्स की ऊन को मिक्स करके एक मल्टी शेड बना लिया है और इस तरह से प्लेफुल करना बहुत ही इंटरेस्टिंग लगता है और कुछ अलग बन के निकलता है। तो इस तरह से एक नॉट लगा लिया हमने रबर बैंड के अंदर और अब स्टार्ट करते हैं अपना सिंगल crochet. तो सिंगल crochet मैं इस रबर बैंड में बनाना शुरू कर रही हूँ और इस सिंगल crochet को हम 14 सिंगल crochet मैं यहाँ पर बनाऊँगी एक ब्रॉड बैंड बनाने के लिए। आप अपनी बैंड को मोटा या पतला अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। आप इससे हेयर बैंड्स भी बना सकते हैं जो बच्चों के लिए हम यूज़ करते हैं, तो उसके लिए हम बैंड की विड्थ को थोड़ा कम करेंगे। 14 की जगह आप उसको 7-8 तक ही बना सकते हैं। यहाँ पर मेरे 14 सिंगल crochet ख़त्म हो गए हैं, तो मैंने एक सिंगल चेन बनाकर अपने काम को रोटेट करके यहाँ पर हाफ डबल crochet बनाना स्टार्ट किया है अपनी नेक्स्ट लाइन में। तो मैं ऑल ओवर इसमें हाफ डबल crochet बनाऊंगी, बट आपको ध्यान रखना है कि मैं यहाँ पर स्टिचेस के अंदर से इन crochet को, हुक को डाल रही हूँ। तो इससे जो एक फलियों वाला डिज़ाइन बैठेगा वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। तो यहाँ मेरा फर्स्ट डबल हाफ crochet की लाइन कंप्लीट हो गई है। तो ये है हमारा लास्ट स्टिच जिसमें हमने अपना ये डबल crochet बनाया है। तो लास्ट स्टिच में मैंने यहाँ पर डबल crochet बनाया है और इसी तरह से सारे लास्ट स्टिचेस में मैं डबल crochet बनाऊंगी। तो इस तरह से मैं अपने सारे पैटर्न को बनाऊंगी और यहाँ पर मैं crochet को चेंज कर रही हूँ 3.5 mm से। अब मैं यहाँ पर 4.5 mm का जो crochet है वो यूज़ कर रही हूँ, जिससे जो डिज़ाइन है हमारा थोड़ा बड़ा और क्लियरली दिखेगा, क्योंकि ऊन अब हमारी मोटी हो गई है और मोटी ऊन के लिए बड़े साइज़ के crochet बहुत ही अच्छा वर्क करते हैं।
जब हम पतली ऊन को मिलाकर मोटी ऊन बनाते हैं और इस तरह के crochet वर्क करते हैं तो हमें थोड़ी सी दिक्कत आती है ऊन के स्ट्रैंड्स अटकने से। और इसी तरह आप भी देख रहे होंगे कि मेरा crochet भी बार-बार ऊन में अटक रहा है, बट ये प्रॉब्लम नहीं है, ये एक बहुत ही नॉर्मल चीज़ है। तो हम अब ये सेम स्टेप्स रिपीट करेंगे अपने आने वाले थर्टी एट लाइंस में। मैंने थर्टी एट लाइंस बनाए हैं इसके लेंथ को बनाने के लिए। आप चाहें तो इनको इंक्रीज़ और डिक्रीज़ कर सकते हैं। अगर आप बच्चे के लिए बना रहे हैं तो लेंथ कम होगी, अगर आप थोड़े बिग हेडेड इंसान के लिए बना रहे हैं तो थोड़ी सी लाइंस आप एक्सटेंड भी कर सकते हैं। और ये क्योंकि हमने रबर बैंड यूज़ किया है तो ये स्ट्रेचेबल भी होगा, तो आप इस बात का भी ध्यान ज़रूर रखें। तो यहाँ कंप्लीट हो गई है मेरी 38 लाइंस और अब हम इसे ज्वाइन करेंगे रबर बैंड के दूसरे कोने से। तो इसे क्लोज़ करना कितना आसान है, चलिए वो देखते हैं। तो अब मैं इसको क्लोज़ करने के लिए यूज़ कर रही हूँ अपना 3.5 mm का छोटे वाला हुक, तो उससे हमारी जो स्टिच होगी वो थोड़ी टाइट हो जाएगी।
तो इस तरह से सिंगल crochet की मदद से मैंने अपने इस headband को कर लिया है कंप्लीट और दे दिया है इसको फाइनल स्टिच। तो बन गया ना बहुत ही आसानी से, बहुत ही सिंपल स्टेप्स के साथ एक बहुत ही यूनिक और स्टाइलिश headband. तो अपने फ्रेंड्स को और अपने ऑफिस कलीग्स को इससे ज़रूर इम्प्रेस करिए और उन्हें मत बताइएगा कि ये बनाना कितना आसान है। तो कैसा लगा आपको आज का ये DIY मुझे ज़रूर बताइएगा और अगर वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा। अगर चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल बटन के आइकन को प्रेस करके रखिए ताकि मेरे आने वाले वीडियोस के सारे नोटिफिकेशंस आपको सबसे जल्दी मिलें। तो मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye. अरे अरे जा कहाँ रहे हैं, ये वीडियो देखी या नहीं? नहीं देखी तो अभी देख लीजिए।